नमस्कार किसान साथियों स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल पर आज हम लेकर रहे हैं देश की विविन मंडियों के गेहों के बाव क्या चल रहे हैं इससे पहले आप चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आप सभी तक आगे आने वाली वीडियो समय पर पहुंच के मंडियों में गेहों की आपुर्ती एम स्टोप की कमी बन गई है तो कि पिछले टेंडर के आरों में विलम हुआ है एक साथ आई भारी गिरावट के बाद मंडियों में आवा गड़ती निचे वाले बाव में रोलर फ्लोर मिलों की मांग निकलने से 5-6 दिनों में 20-30 रुपे प्रति गुंटल की तेजी आ गई है यहां जो निचे में 2370 रुपे तत्सोंवार को विकाता उसके भाव 2400 रुपे बोलने लगे हैं आगे फिर गेहों का टेंडर है उसमें सीगर आरों बनने के बाद गेहों के बाव आपुर्ती बढ पर कट जाएंगे अभी आजिर में मीलों चक्यों में माल की कमी होने से टंप्रेरी बाजार 20-25 रुपे सुधर शकते हैं क्योंकि सरकार द्वारा पिछले दो दिनों में टेंडर दिया गया है लेकिन पाइपलाइन में माल नहीं है आज गेहों के बाव में 20-25 रुपे की पिर्शा मंडी की बात करें तो गेहों मावरा 21-25 रुपे नरेला मंडी में गेहों मावरा 24-20 रुपे परती कुंटल गेवानी मंडी में गेहों मावरा 23-4 रुपे परती कुंटल पुजायन मंडी में गेहों मावरा 22-24-24 रुपे परती कुंटल इटार्शी मंडी में गेह तुप से पाद करें तो 2, exaggerां रसे suggests 2, July 9 रफे परति रुटे पर धोंडिमें, तो 22 से 215 रफे परति कुंटल, निम्मच मंडी में गववरा 2145 रुपय पर्तिकुंटल गंगानगर मंडी में गववरा 2145 रुपय पर्तिकुंटल औरिया मंडी में गववरा 2145 रुपय पर्तिकुंटल एटा मंडी में गववरा 2220 रुपय पर्तिकुंटल को सांबी मंडी की बात करें तो गंबारा बाइसो पैंसे रुपई परती कुंटल तीलर मंडी में गंबारा बाइसो पैंसे रुपई परती कुंटल बेराइच मंडी में गंबारा बाइसो पैंसे रुपई परती कुंटल पुना मंडी में गवंबारा 2100 से 2600 रुपे पर्तिकुंटल। आतरस मंडी में गवंबारा 2300 रुपे पर्तिकुंटल। पुना में गवंबारा 2200 रुपे पर्तिकुंटल। आपुर में गवंबारा 2300 रुपे पर्तिकुंटल। पुना में गवंबारा 2300 रुपे पर्तिकुंटल। आमध नगर में गवंबारा 2400 रुपे पर्तिकुंटल। गवंबारा 2260 रुपे पर्तिकुंटल। गवंबारा 2260 रुपे पर्तिकुंटल। गवंबारा 2360 रुपे पर्तिकुंटल। अगर आपको वीडियो अच्छे लगी तो लाइक करें। ज़्यादा से ज़्यादा किनेची से सभी तक वाव की जानकारी पहुंच के अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।